या विरोधी भी है तो भी जब तक सामने वाला प्रामाणिक है और देश के कल्याण के हित की भावना लेकर काम कर रहा है, तब तक उनका कोई विरोध उससे होता नहीं था। सभी प्रकार के विचारधाराओं के लोग उनके अच्छे मित्र थे। उस समय नागपुर में और एक कम्युनिस्ट नेता हुआ करते थे, बैरिस्टर रुईकर। अच्छे बैरिस्टर थे, धनवान थे और नागपुर के मजदूरों के नेता के नाते उनकी प्रसिद्धि थी और कम्युनिस्ट विचार के थे। डॉक्टर हेडगेवार उनके बड़े अच्छे मित्र थे। डॉक्टर हेडगेवार की परिस्थिति अच्छी नहीं थी, आर्थिक दृष्टि से गरीब थे। तो डॉक्टर हेडगेवार विनोद में उनको कहते थे कि you are a rich, I am a poor capitalist and you are a rich labourer. ऐसे उनकी नोकझोंक चलती थी। एक बार उन्होंने बैरिस्टर रुईकर को पूछा कि अगर कल सुबह मैं आपके घर आकर ये आपको समाचार दूं कि अंग्रेजों का राज चला गया और शिवाजी महाराज वापस आ गए हैं और शिवाजी महाराज का राज्य सर्वत्र शुरू हो गया है, तो आप क्या करेंगे? तो बैरिस्टर रुईकर साहब ने कहा कि ये पूछने की बात है, मैं तो हाथी पर से पेड़े बंटवाऊंगा। तो डॉक्टर हेडगेवार ने कहा इसका मतलब कि आपको भी वहीं जाना है जहां हमको जाना है, तो आपस में झगड़ा क्यों करते हैं, हम मिलकर क्यों नहीं चलते? छोटी मोटी तात्विक बातों को लेकर इतने विवाद क्यों खड़े करते हैं? ये उनका माइंडसेट था। इसके कारण सभी प्रकार के लोगों से उनकी चर्चाएं वार्ताएं होती रहती थी। अभी सभी प्रकार के लोग यानी क्या प्रकार थे, तो मैंने जो अध्ययन किया है थोड़ा बहुत, उससे मुझे ऐसे लगता है अठारह सौ सत्तावन में देश को स्वतंत्र करने का एक बड़ा प्रयास भारतवर्ष में हुआ था, वो विफल हुआ। विफल होने के बाद अपने देश में और प्रमुख लोगों के मन में चिंतन शुरू हुआ कि हमारा देश, हमारी संख्या इतनी प्रचंड, हमारे पास भी सेना, राजा महाराजा सब है और अंग्रेज लोग मुट्ठी भर है, बाहर से आए हैं, यहाँ के हवामान में भी उनके लिए सब प्रतिकूलता है, फिर भी वो जीते और हम हारे, ये कैसे हुआ? और ऐसा कुछ चिंतन मंथन करके समाज जागृति के जो प्रयास बाद में शुरू हुए, उसकी सामान्यतः चार मोटी मोटी धाराएं दिखाई देती है। एक धारा।